तो hello friend, welcome to GNV study center. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सीटिंग अरेंजमेंट पार्ट थ्री के। दोस्तों इससे पहले पार्ट वन पार्ट टू का वीडियो दिए थे, लेकिन आज इस पार्ट थ्री के वीडियो में हम पाँच व्यक्ति वाला, छः व्यक्ति वाला, सात व्यक्ति वाला, आठ व्यक्ति वाला जो क्वेश्चन होता है वृत्ताकार मार्ग पर बैठने वाला, उसमें पूछ देगा कि ठीक एक के सामने कौन बैठा है या एक के दाईं ओर कौन बैठा है, एक के दूसरे बाईं ओर कौन बैठा है, इस टाइप के जो भी क्वेश्चन सीटिंग अरेंजमेंट से बनता है उसको आज की इस वीडियो में एकदम क्लियर कर देंगे। सिर्फ आप लोग को वीडियो में लास्ट तक बन रहना है। और जिस हमारे चैनल पर नए भाई लोग हैं, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना है। दोस्तों आज की इस वीडियो के बाद सीटिंग अरेंजमेंट का जो भी क्वेश्चन है हम गारंटी लेते हैं कि अपने से आप लोग बनाइएगा, सिर्फ वीडियो में लास्ट तक बन रही है। देखिए आपसे देता है का, इससे पहले पार्ट वन पार्ट टू का वीडियो जो दिए थे उसमें हम बताए थे कि ठीक दाएँ पूछेगा कि ए का दाएँ से स्थान पंद्रहवा है और बाएँ से स्थान सोलहवा है, चौदहवा है, जो भी इस टाइप के क्वेश्चन देता था तो कुल व्यक्तियों की संख्या, ऐसे क्वेश्चन जो भी देता था उस सबको कराए हैं पार्ट वन पार्ट टू के वीडियो में। लेकिन पार्ट थ्री के वीडियो इसमें पाँच व्यक्ति वाला, सात व्यक्ति वाला, छः व्यक्ति वाला, आठ व्यक्ति वाला क्वेश्चन जो भी आता है सीटिंग अरेंजमेंट का, तो सबको क्लियर करेंगे। आपको सिर्फ एक बात ये ध्यान देना है कि सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन जब भी देगा तो देखिए थोड़ा सा कैसे देगा उस सबको यहाँ पर पहले तो हम रखे हैं, लेकिन कुछ पहले समझा देते हैं कि क्या आपको ध्यान में रखना है। देखिए अगर दाएं बाएं क्रम व्यवस्था में हम बताए थे सीटिंग अरेंजमेंट में कि मान लीजिए कोई लाइन हो गया, इसमें कोई आदमी बैठा है, तो यहाँ से मान लीजिए ये बीचों बीच है, यहाँ से इधर बायां माना जाता है, ध्यान में रखिएगा। अगर यहाँ आपको खड़ा किया जाए तो आपका दाहिना हाथ इधर रहेगा, बायां हाथ इधर रहेगा, तो इधर बायां और इधर क्या लेंगे दायां, थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो सीटिंग अरेंजमेंट में और क्रम व्यवस्था में मदद मिलेगा आपको बनाने के लिए। ये आपका बायां हो जाएगा, ये दायां हो जाएगा, ये ध्यान में रखना है। अब थोड़ा सा देख लीजिए कि अगर वृत्ताकार मार्ग की बात की जाए, जैसे मान लीजिए दे दिया कि वृत्ताकार मार्ग की बात यहाँ पर अगर की जाए तो ये मान लीजिए आपका वृत्त हो गया, क्या हो गया ये थोड़ा सा समझ लीजिए। मान लीजिए कोई वृत्त है, वृत्ताकार मार्ग है, इस पर कोई आदमी बैठा है, यहाँ केंद्र है। अगर देखिए मान लीजिए चार या पांच व्यक्ति बैठा है, ए यहाँ पर बैठा है, बी यहाँ पर बैठा है, सी यहाँ पर और डी यहाँ पर और ई यहाँ पर, पांच व्यक्ति हैं। तो A B C D E पांच व्यक्ति हो गया। आपको थोड़ा सा एक बात यहाँ पर पहले समझ लीजिए। देखिए आपको करना है क्या, यहाँ पर ए बैठा है, कौन बैठा है, ए बैठा है। अगर यहाँ पर आप बैठिएगा, अगर यहाँ, यहाँ पर आप बैठिएगा यहाँ पर आप बैठे हैं तो आप थोड़ा सा सोचिए, आप इधर मुंह करके बैठे हैं तो आपका दाहिना हाथ इधर होगा और बायां हाथ इधर होगा। आपका दायां हाथ इधर होगा बी की ओर और दायां हाथ इधर होगा। थोड़ा समझिए पहले, यहाँ पर बैठिएगा तो दायां इधर बायां उधर, यहाँ पर बैठिएगा तो दायां इधर होगा बायां इधर होगा, यानी केंद्र की ओर मुंह करके बैठिएगा तो यहाँ पर बैठिएगा तो दायां इधर बायां इधर होगा। ये आपको ध्यान में रखना है, तब आसानी से आप समझिएगा और किसी भी क्वेश्चन को बना दीजिएगा। देखिए अब जरा आते हैं क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, सीटिंग Arregement पार्ट थ्री के वीडियो है। देखिए यहाँ पर पहले कुछ जानकारी दिया है, बोल रहा है कि प्रश्न संख्या एक से दो तक निम्नलिखित जानकारी का अध्ययन करके, यानी जो नीचे जानकारी दिया गया है उसका अध्ययन करके आपको उत्तर देना है। बोल रहा है निम्नलिखित जानकारी का अध्ययन करके उस पर आधारित प्रश्नों को उत्तर दें। क्या जानकारी है उसको देखिए पहले। यहाँ पर फर्स्ट में बोल रहा है कि ए बी सी और ई एक वृत्ताकार मार्ग में बैठे हैं और उनका मुंह केंद्र की ओर है, कोई बात नहीं। फिर बोल रहा है कि सी ई ई के तुरंत बाईं ओर बैठा है, ए डी के ए डी और ई के बीच में बैठा है। अब आपसे पूछ दिया है कि सी के तत्काल बाईं ओर कौन बैठा है, ए के दाईं ओर कौन बैठा है। दोस्तों देखिए आप एकदम अपने से गर्दा उड़ाइएगा, पहले क्वेश्चन को समझ लीजिए। A B C D E एक वृत्ताकार मार्ग पर बैठे हैं और उनका मुंह जो है केंद्र की ओर है। यहाँ पर देखिए आपके सामने मान लीजिए कि A B C D E ये क्या है, केंद्र की ओर मुंह करके क्या है बैठे हैं। थोड़ा सा पहले समझ लीजिए एकदम, उसके बाद अपने से उड़ाइएगा, किसी भी क्वेश्चन को उड़ाइएगा। ये वृत्ताकार मार्ग की ओर मुंह करके बैठे हैं। पांच व्यक्ति वाला है, इससे भी ज़्यादा व्यक्ति वाला कराएंगे, सात आठ व्यक्ति वाला सबको कराएंगे, सिर्फ वीडियो में आपको लास्ट तक बने रहना है। अब चलिए मान लीजिए कि यहाँ पर ये पांचों आदमी केंद्र की ओर मुंह करके बैठा है। अब क्वेश्चन आपसे दो नंबर पर यहाँ पर बोल रहा है कि सी जो है ई के तुरंत बाईं ओर है। सी जो है मान लीजिए यहाँ पर अभी पहले से हम सेट नहीं किए थे, ये तो बता रहे थे कि आपको दाएं बाएं इस चित्र में कौन होगा। अब देखिए, अब आइए अपना यहाँ पर क्वेश्चन को हल करने के लिए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर एक वृत्त बनाइए, ये वृत्ताकार मार्ग आपका हो गया। अब ज़रा देखिए, सोचिए, क्वेश्चन यहाँ से आपका बनेगा, वृत्ताकार मार्ग हो गया। अब क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि ये एक वृत्ताकार मार्ग है, फिर बोल रहा है कि सी ई के तुरंत बाईं ओर है, सी जो है ई के तुरंत बाईं ओर है। क्वेश्चन है ना, बोल रहा है कि सी ई के तुरंत बाईं ओर है, तो जहां से दाएं बाएं चालू करेगा इस टाइप के क्वेश्चन में, वहीं से आपको हल करना है। पहले ए बी सी डी नहीं बैठाना है, यहाँ पर अगर बैठाइएगा तो हो सकता है कि आने में दिक्कत हो जाए। तो पहले देखिए सी जो है ई के तुरंत क्या है, बाईं ओर है। तो मान लीजिए कि ई यहाँ पर आपका ई है, कौन है, यहाँ पर ई है, यहाँ पर ई हो गया, कोई दिक्कत नहीं, ई हो गया यहाँ पर। अब इसके तुरंत बाईं ओर कौन है, सी बैठा है, सी ई के तुरंत बाईं ओर है, तो इसका बाएं कौन हो जाएगा, बाएं इधर दाएं इधर, अभी यहाँ पर बताए। तो मान लीजिए बाएं तुरंत बाएं है तो यहाँ पर सी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब आइए ए है तो बोल रहा है कि ए डी और ई के बीच में बैठा है, ए जो है डी और ई के बीच में है, तो ई है यहाँ पर और डी इधर कीजिएगा तो ए बैठेगा बीच में, नहीं बैठेगा। तो ए जो है डी और ई के बीच में है, तो यहाँ पर देखिए अगर यहाँ पर डी होगा तो यहाँ पर कौन हो जाएगा, ए हो जाएगा, क्योंकि ए जो है ई और डी के बीच में बैठा है तो बीच में हो गया। अब एक बचा तो सीट भी आपका एक ही बचा है, कौन बचा है, पांच आदमी हैं, सी ई ए और डी हो गया, तो बचा है आपके पास कौन, बी, पांच गो सीट हैं, तो बी को यहाँ पर आप कॉलर पकड़िए और अपने से बैठा दीजिए, आपका ये सीटिंग अरेंजमेंट का सिस्टम सेट हो गया। अब इस पर क्वेश्चन क्या है देखिए, अब यहाँ से आसानी से आप बना लीजिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर बोल रहा है कि सी के तत्काल बाईं ओर कौन बैठा है, तो सी के तत्काल बाईं ओर, तो सी के तत्काल बाएं, इधर तो दाएं हो गया, इधर बैठिएगा केंद्र की ओर मुंह करके सी बैठेगा तो इधर दाएं इधर बाएं, तो सी के तत्काल बाईं ओर कौन है, बी न है, तो सी के तत्काल बाईं ओर कौन हो जाएगा, तो बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, बी इसमें है, बी सी के तत्काल में है बाएं ओर। अब आइए ए के दाईं ओर कौन बैठा है, ए के दाएं ओर कौन बैठा है, तो ए के दाहिने, ए यहाँ पर बैठा होगा इधर मुंह करके, तो इधर दाएं इधर बाएं, तो ए के दाएं तो डी हो जाएगा। कौन कौन है पूछेगा तो इधर वाला और भी हो जाएगा, लेकिन दाएं कौन है अभी तो डी है, तो यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। अब चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला। चलिए अब आइए बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन में देखिए A B C D E F और जी केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं एक वृत्ताकार मार्ग के। थोड़ा सा पहले समझिए, A B C D E F और जी सात व्यक्ति हैं। अगर आठ गो के देता, छः गो के देता तो आमने सामने बैठाते, वृत्त में क्या करते, आमने सामने बैठाते। लेकिन सात गो रहेगा, पाँच गो रहेगा, नौ गो रहेगा तो कहीं से भी आप बैठा सकते हैं। तो A B C D E F G ये केंद्र की ओर मुँह करके एक वृत्ताकार मार्ग की ओर बैठे हैं। अब क्वेश्चन बोल रहा है ए जी, ए और जी के बीच में डी बैठा है, जहाँ से दाएं बाएं और बीच में लगाए वहाँ से आपको चालू करना है। ए ए और जी के बीच में डी बैठा है, ए और जी के बीच में डी बैठा है। जी के दाईं ओर एफ दूसरा है और एफ के दाईं ओर ई दूसरा है। जी के एकदम पड़ोस में सी नहीं है। तो अब क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि ए एक ई के एकदम बाएं कौन है, ऑप्शन में है एफ डी ए सी। फिर बोल रहा है कि निम्नलिखित में कौन सही नहीं है, क्वेश्चन ऐसे ही और दिया है, इसको देख लिया जाएगा। पहले क्वेश्चन को यहाँ पर सेट कीजिए। बोला है A B C D E F और जी केंद्र की ओर मुँह करके बैठा है, तो पहले सात व्यक्ति हैं, तो पहले आप एक वृत्ताकार मार्ग यहाँ पर बना लीजिए और यहाँ पर आपका सेट होगा। अब देखिए ए बी सी डी है, तो ए बी सी डी के आप कहीं से बैठा सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन आपको बोल, बोल रहा है कि ए और जी के बीच में डी है, ए और जी के बीच में कौन है, डी है। यही से आपको समझना है दोस्तों। बोल रहा है कि ए और जी के बीच में कौन है, डी है। तो आप यहाँ पर जी कर लीजिए और यहाँ पर ए कर लीजिएगा, और ये केंद्र की ओर मुँह करके बैठे हैं मान लीजिए कि, तो जी और ए के बीच में क्वेश्चन तो आपसे यही ना पूछ रहा है कि कौन बैठा है, डी बैठा है। हो गया आपका यहाँ पर जी और ए के बीच में कौन है, ए और जी के बीच में डी बैठा है, कोई दिक्कत नहीं। जी के दाईं ओर एफ दूसरा है, जी के दाईं ओर एफ दूसरा है, तो जी के दाएं इधर होगा, बाएं इधर होगा। तो जी के दाएं बोल रहा है, जी के दाएं और एफ दूसरा है, तो यहाँ तो पहला हो जाएगा दाईं ओर, इधर दूसरा हो जाएगा एफ, एफ यहाँ पर हो गया, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत कोई। जी के दाईं ओर एफ दूसरा है, हो गया पहला दूसरा। अब क्वेश्चन बोल रहा है और एफ के दाईं ओर ई दूसरा है, एफ के दाईं ओर ई दूसरा है, एफ के दाएं पहला दूसरा कौन है, ई है। यहाँ पर कौन है, ई है। समझने के लिए यहाँ पर ई हो गया आपका। एफ के दाईं ओर दूसरा ई है, ई हो गया, ये पहला ये दूसरा। अब जरा सोचिए, अब आपका यहाँ से समीकरण सेट हो जाएगा। आगे क्वेश्चन को और पढ़िए। जी के एकदम पड़ोस में सी नहीं है, जी के एकदम पड़ोस में सी नहीं है, यहाँ यानी जी के एकदम पड़ोस में सी नहीं है, तो यहाँ पर सी नहीं होगा, तो बचा कौन अभी, अभी तो बी बचा है, तो बी यहाँ पर आपका हो जाएगा। अब बचा है कौन, सी बचा, तो सी आपका यहाँ पर हो जाएगा। ऊपर लिखा था इसीलिए यहीं पर सेट कर दिए। तो गिनिए तो एक दो तीन चार पाँच छः सात गो व्यक्ति आपका हो गया, केंद्र की ओर मुँह करके बैठे हैं। अब आप क्वेश्चन पर चलिए। क्वेश्चन आपके पूछ रहा है कि ए के ई के एकदम बाएं कौन बैठा है, ई के एकदम बाएं, ई इधर मुँह करके बैठा है तो इधर दाएं हो जाएगा, इधर बाएं, तो ई के एकदम उधर से बैठा बैठिएगा उधर से, तो बाएं इधर और दाएं इधर। तो ई के पूछा है जे ई के एकदम बाएं कौन है, तो सी हो जाएगा एकदम बाएं में, यानी ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा।
डी सही हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर दो को पढ़िए। निम्नलिखित में कौन सा सही नहीं है? सही जो नहीं है इसमें उसको आपको देखना है। तो पहला क में बोल रहे हैं कि एक के दाईं ओर दूसरा सी है, एक दाईं ओर दूसरा सी है, एक दाएं, ए यहाँ पर बैठा है तो बाएं इधर दाएं इधर, दूसरा सी है, देखिए तो एक दाएं दूसरा सी, डी है यहाँ पर, जी है, दूस, जी दूसरा कौन है, एक दाएं दूसरा तो जी है, सी नहीं है, तो कौन सही नहीं है, तो पहला ही ऑप्शन सही नहीं है आपका हो जाएगा। अब इधर आप चेक कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, देखने के लिए चेक कर लीजिए। डी के दाईं ओर दूसरा बी है, डी के दाईं ओर दूसरा बी है, तो पहला दूसरा है। ई के बाईं ओर दूसरा एफ है, ई के, ई के, ई के बोल रहा है बाईं ओर, तो इधर बाएं होगा, दूसरा एफ, दूसरा एफ, तो पहला दूसरा बाएं ओर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। उपरोक्त सभी सही हैं, तो ये भी गलत बोल रहा है। कौन सही नहीं है, ये बोल रहा है कि उपरोक्त सभी हैं, तो ये भी सही नहीं है। ए के दाईं ओर दूसरा सी है, तो दाएं दूसरा सी तो नहीं है, तो आपका कौन सा टिक आंसर हो जाएगा, ए हो जाएगा। न-, अब इधर देखिए थोड़ा सा यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर जो तीन पूछा है इसको घेरा लगा दीजिए, इसमें थोड़ा सा छूट गया है। इसके बाद चार वाले को देख लेते हैं। सी और ए के बीच में कौन बैठा है, तो आप यहाँ पर देखिए सी और ए के बीच में, सी और ए के बीच में कौन बैठा है, ई बैठा है, तो सी और ए के बीच में कौन है, तो ई है, ई हो जाएगा। सी और सी और ए, सी और ए के बीच में कौन बैठा है, तो ई बैठा है, ई हो जाएगा आपका यहाँ से। अब आगे बढ़ते हैं, जी के एकदम दाएं कौन है, तो जी के एकदम दाएं, जी के एकदम दाएं हो जाएगा कौन, देखिए जी के एकदम दाएं बी हो जाएगा, तो बी यहाँ पर है, सी में है बी, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद हम करते हैं कि आप लोग ये आसानी से समझ गए होंगे, पाँच व्यक्ति वाला दे या सात व्यक्ति वाला दे। अब इससे आगे भी देख लेते हैं और आठ व्यक्ति वाला या नौ व्यक्ति वाला जो भी क्वेश्चन है उसको देखते हैं, उसके बाद डाउट क्लियर करेंगे। चलिए चलिए आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन आपका क्या है। देखिए यहाँ पर आठ व्यक्ति वाला दिया है। अगर आठ व्यक्ति की बात की जाए तो सीटिंग Arregement में जब भी बैठाइएगा दोस्तों वृत्ताकार मार्ग पर, वृत्ताकार मार्ग से ही संबंधित क्वेश्चन है, तो आमने सामने बैठाइएगा। देखिए सबसे पहले क्या होगा, थोड़ा सा पहले इसको सेट पहले कर लेते हैं, उसके बाद बहुत सारे इसमें क्वेश्चन दिया है उसको सबको यहाँ पर आसानी से हल कर लेंगे। P Q R S T V Y और जेड केंद्र की ओर मुँह करके बैठा है एक मेज के इर्द गिर्द, पर ये जरूरी नहीं कि इसी क्रम में, यानी इसी क्रम में कोई जरूरी नहीं है, ये आपसे बोल रहा है। एस पी के बाएं को तीसरा है, पी भी के बाएं को दूसरा है, आर भी के दाएं को दूसरा है, और आर जेड के बाएं को तीसरा है। फिर बोल रहा है क्यू भी के समीप नहीं बैठा है, टी पी के समीप नहीं बैठा है। क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा है कि जेड के बाईं ओर कौन बैठा है, पी के दाईं ओर कौन बैठा है, एस के बाएं ओर दूसरा कौन बैठा है, एस के संबंध में वाई का स्थान कौन सा है। देखिए दोस्तों, इस टाइप के क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए तो आपको सीधा पहले क्या करना है, कई गो आदमी है देख लेना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ गो हैं। तो जब आठ गो हैं और वृत्ताकार मेज हैं, उसके इर्द गिर्द बैठा है केंद्र की ओर मुँह मुँह करके केंद्र की ओर, तो आपको सेट करना है। सीधा सीधे एक बात ध्यान में रखना है कि जब सम संख्या में दे छः गो आठ गो तो आमने सामने बैठाएंगे। हो सकता है कि ये भी आपसे पूछ सकता है आगे कि ए के सामने कौन है, चाहे पी के सामने ठीक कौन बैठा है, टी के सामने कौन बैठा है, इस टाइप के भी क्वेश्चन में आपसे पूछ सकता है। लेकिन पाँच गो सात गो रहेगा तो सामने सामने वाला नहीं पूछेगा, ये बात ध्यान में रखना है। तो आइए पहले इसको सेट कर लेते हैं। सेट आप कर लीजिएगा तो समझिए कि आपका सारा जो भी क्वेश्चन है इसका आंसर आ जाएगा। आप लोग देखे भी होंगे इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में अवश्य रहता है, कहीं कहीं पर मिल जाएगा, तो ज़्यादा उस समय इतना ना प्रॉब्लम कर देगा कि छोड़ना पड़ेगा आपको, इसलिए हम इसको आज क्लियर करा रहे हैं। आज के बाद ये सब क्लियर हो जाएगा। देखिए पहले सीधा सीधे आप क्या करना है, आपको एक वृत्ताकार मेज बना लेना है। थोड़ा सा सपोज that समझिए कि वृत्ताकार एक आपका मेज है, हो गया। अब आपसे पूछ रहा है जहाँ से दाएं बाएं इस टाइप के क्वेश्चन में लगाए वहाँ से हल करना चालू कर दीजिए। ये तो हो गया केंद्र की ओर मुँह करके एक मेज के इर्द गिर्द बैठा है, पर ये जरूर नहीं कि इसी क्रम में, यानी इसी क्रम में कोई जरूर नहीं। अब यहाँ से पूछ रहा है क्वेश्चन आपका यहाँ पर दे, दे रखा है एस पी के बाएं को तीसरा है, एस पी को बाएं को तीसरा। मान लीजिए अगर यहाँ पर पी है, थोड़ा सा पहले समझिए यहाँ पर कौन है, पी है, तो इधर दाएं होगा और पी के इधर बाएं होगा और इधर दाएं, ये तो पहले ही बता दिए हैं। अब बोल रहा है कि एस जो है पी के बाएं को तीसरा, यानी इधर नहीं बाएं को, पहला दूसरा तीसरा कौन है, एस है। पी को बाएं को तीसरा, यानी पहला यहाँ पर, दूसरा यहाँ पर, तीसरा यहाँ पर एस हो गया। अब चलिए एस यहाँ पर हो गया। अब आपसे क्या आगे पूछ रहा है, पी भी के बाएं को दूसरा, पी जो है भी के बाएं को दूसरा, फिर से समझिए पी भी के बाएं को दूसरा, यानी पी जो है भी के बाएं, यानी ये बाएं है भी के, तो भी इधर होगा तभी तो इधर बाएं होगा और उधर दाएं, तो भी यहाँ पर अगर होगा तो पी भी के बाएं को दूसरा, यानी पहला और ये दूसरा हो गया। अब चलिए ये भी है, भी से पी जो है दाएं दूसरा है, सॉरी बाएं, भी के बाएं दूसरा पी है, तो पहला दूसरा बाएं हो गया। अब आइए अब आगे बढ़ते हैं, दूसरा हो गया। आर भी के दाएं को दूसरा, भी के दाएं आर है दूसरा, तो भी के दाएं पहला और यहाँ पर दूसरा हो गया कि नहीं। इधर कौन है, आर है, एक मिनट, यहाँ सामने सामने थोड़ा सा इसके सामने सामने कर लीजिए तो अब आसानी से हो जाएगा। ये लाइन और ये लाइन दोनों सामने सामने। अब देखिए भी के दाएं को दूसरा आर है, पहला दूसरा दाएं हो गया। अब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ आपका आदमी हो गया, यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो गया। अब आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आर भी के दाएं को दूसरा हो गया, टी पी के समीप नहीं है, टी पी के समीप नहीं है, यानी टी पी के समीप में, यानी न इधर है न इधर है, समीप में तो है ही नहीं है। क्वेश्चन को समझ जाइएगा तो बना लीजिएगा। आर जेड के बाएं को तीसरा दिया है, पहले और क्वेश्चन में थोड़ा सा दिया है। आर जेड के बाएं को तीसरा है, आर जेड को बाएं को तीसरा, अब यहाँ पर आर है तो जेड से तीसरा है बाएं, तो यानी यहाँ पर अगर जेड होगा तो पहला दूसरा तीसरा, यहाँ पर जेड हो जाएगा तो बाएं को तीसरा आर हो जाएगा जेड के, एक दो तीन हो गया तीसरा। और इसके आगे भी थोड़ा सा देख लेते हैं, क्यू भी के समीप नहीं बैठा है, क्यू जो है भी के समीप नहीं बैठा है, न यहाँ पर बैठा है न यहाँ पर बैठा है, कौन? क्यू भी के समीप में नहीं है। तो भी के जब समीप में क्यू नहीं है, टी टी पी के समीप में नहीं है, टी पी के जब समीप में है ही नहीं है, और फिर बोल रहा है कि क्यू भी के समीप में नहीं है, तो यहाँ किसका स्थान आ जाएगा दोस्तों, पी के बगल में वाई अगर या यहाँ पर आप रख सकते हैं तो हो जाएगा, क्योंकि क्यू जो है भी के समीप में नहीं है दिया है, और पी के समीप में बोला था कि कौन नहीं है, पी के समीप में, टी पी के समीप में नहीं बैठा है। अब बचा कोई गो, एक और दो बचा, तो दो में आप किसको किसको रख सकते हैं, भी के समीप में तो क्यू नहीं होगा, तो यहाँ पर आप चाहे तो टी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब बचा क्यू, क्योंकि यहाँ भी के समीप में क्यू नहीं रहेगा, इधर भी नहीं इधर भी नहीं, तो टी यहाँ पर हो जाएगा। अब एक क्यू बचा तो इसका कलर पकड़िए, यहाँ पर सेट कर दीजिए, तो आपका आंसर हो गया। जो जो बोला था उस सबको सजा लिया यहाँ पर, जैसे जैसे बोलेगा वैसे वैसे हो गया। देखिए एस पी के बाएं को तीसरा है, एस पी के बाएं एक दो तीसरा हो गया, कोई दिक्कत नहीं। अब आइए पी भी के बाएं को दूसरा, पी जो है भी के बाएं को दूसरा, यानी बाएं भी के एक दो दूसरा पी हो गया। अब आइए आर भी के दाएं को दूसरा, आर जो है भी के दाएं पहला दूसरा हो गया। अब आइए आर जेड के बाएं को तीसरा, आर जेड के बाएं को तीसरा, पहला दूसरा तीसरा हो गया, कोई दिक्कत नहीं।
अब आइए फिर बोल रहा है कि क्यू भी के समीप में नहीं है, यानी क्यू ना इधर रहेगा ना इधर, भी के समीप में नहीं रहेगा, तो यहाँ पर टी रख दिए। अब आइए फिर बोला है कि टी जो है पी के समीप में नहीं है, तो इधर भी नहीं रहेगा टी यहाँ पर, तो आई हो जाएगा और यहाँ पर क्यू बैठा सकते हैं, एक बचा तो कलर पकड़ के। अब क्वेश्चन की ओर बढ़िए, आपसे पूछा है क्वेश्चन पहला कि जेड के बाईं ओर कौन बैठा है। देखिए अपने से देखिए, जेड के बाईं ओर कौन बैठा है, तो जेड के बाईं ओर, बाएं यानी इधर, तो जेड के बाईं ओर कौन हो जाएगा दोस्तों, क्यू हो जाएगा। तो जेड के बाईं ओर क्यू हो गया आपका। सेट कर लीजिएगा तो तीन चार क्वेश्चन अपने से उड़ा दीजिएगा एग्जाम में, जो कि बहुत मायने रखता है। अब आइए दूसरा क्वेश्चन है, पी के दाईं ओर कौन बैठा है। पी के दाएं देखिए तो वाई है, वाई है कि नहीं है, तो वाई पर लगाइए किस तीसरा ऑप्शन में है। अब आइए एस के बाएं को दूसरा कौन है, एस के बाएं को दूसरा यानी इधर दाएं हो जाएगा इधर बाएं, पहला दूसरा टी हो जाएगा, तो टी हो जाएगा आपका किस ऑप्शन में है, डी में, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। अब आइए अब आपसे पूछा है एस के संबंध में वाई का स्थान कौन सा है। एस के संबंध में वाई का स्थान, एस के संबंध में वाई का स्थान ऑप्शन से पढ़िए तब समझ में आ जाएगा, क्योंकि इधर से भी संबंध हो सकता है इधर से भी हो सकता है। तो एस के संबंध में वाई का स्थान कौन सा है, तो देखिए अगर ऑप्शन को उठाइए दाएं को तीसरा, तो दाएं से पहला दूसरा तीसरा देखिए तो है कौन, वाई नहीं है, वाई यहाँ पर कहाँ है तो नहीं होगा। बाएं को चौथा, इसके बाएं चौथा देखिए तो एक दो तीन चार हो जाएगा, बाएं को चौथा, तो इधर से इसके एक दो तीन चार ये हो जाएगा। आगे भी और देख लेते हैं, दाएं को चौथा एक दो तीन चार, दाएं को भी चौथा है, बाएं को तीसरा एक दो तीन नहीं होगा। तो दो ऑप्शन यहाँ पर दिया है, बी बाएं को चौथा और दाएं को चौथा, जो कि एकदम बिल्कुल सही है। दाएं से एक दो तीन चार हो जाएगा, बाएं से एक दो तीन चार हो जाएगा, तो दोनों होना, दोनों होना चाहिए। यहाँ पर एक ऑप्शन और रहेगा कि दोनों, दोनों कौन कौन, बी प्लस सी, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोनों रहेगा तो ये भी हो जाएगा, नहीं रहेगा तो दोनों को लगाना पड़ेगा ऑप्शन में। उस हिसाब के सिचुएशन रहेगा कि दो दे देगा तो दो दे देगा, नहीं तो बी प्लस सी कर देता तो आपका ये राइट आंसर हो जाता। अगर नहीं देगा तो बढ़ाकर ऑप्शन दे देगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि दोस्तों ये समझ में आसानी से आप लोग को आ गया होगा। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में अवश्य आता है, लिख लीजिए कि आता है। और अगर डायग्राम आप बना लिए तो समझिए कि आपका काम हो गया। यहाँ से तीन चार क्वेश्चन आप आसानी से पकड़ सकते हैं। पहले सिचुएशन को जैसे जैसे बोलेगा दाएं बाएं जहाँ से लगाएगा वहाँ से सेट करना है और सीधे सीधे जो क्वेश्चन पूछेगा उसको हल कर देना है। तो हम उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आज के ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा और आसानी से समझ में आ गया होगा। अच्छा लगा होगा, समझ में आ गया होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। आज की वीडियो में इतना ही है। जय हिंद।